प्रश्ट, तुम बच्चों की उची तकदीर कौन सी है, जिसके आधार पर तुम सारे सारे स्रिष्टी का की तकदीर को जान जाते हैं। तुमारी तकदीर इतने उची है, कौन सी है वो तुमारी तकदीर, कौन सा वो भाग्य आपके पास है, जो दुनिया में किसी और के पास ने, जिसके आधार पर आप सारे स्रिष्टी की तकदीर को जान जाते हैं। ऐसा कौन सा है आपके पास है, क्या ऐसा पढ़ा दिया भगवान ने आपको, जो आप सारे स्रिष्टी चक्र की एक एक आत्मा के बारे में जान जाते हो, कि इनका भाग्य क्या है। बाबा आकर हमेश्वा दर्शन चक्र धारी बनाते हैं। सत्यूग, त्रेता, द्वापुर, कल्यूग और संगम, फिर कैसे पूरा चक्र आप लगाते हो। जैसा चक्र आप लगाते हो, ऐसे चक्र सब लगाते हो। आप अपने बारे में जान जाते हो, और आप सब के बारे में जान जाते हो। जाए वो तेतिस क्रोड देवताई हो, जैसे हमने चक्र लगाया, ऐसे उन्होंने भी चक्र लगाया। सभी को परमात्मा आकर इस समय पढ़ाते हैं सत्योग में सारे पावन होते हैं और कल्योग के अंत में आकर सारे तमो परधान बन आप अपना भाग्य परमपिता परमात्मा से जानते हो ये आपकी तकदीर है न कि आपको परमपिता परमात्मा आकर स्वधर्शन चक्र धारी बनाते हैं ये सबसे उँचे ते उँची तकदीर है अब जो इतना स्वधर्शन चक्र को चलाएगा तो क्या बनेगा? उसे क्या फैदा होगा? और क्या फैदा होगा? आप चक्रवर्थी राजा बनेगे जितना स्वधर्शन चक्र फिराएंगे उतना चक्रवर्ती राजा बनेंगे जितना अपने बुराईयों का गला काटेंगे उतने बड़े चक्रवर्ती राजा बनेंगे यह है आपकी सबसे उचेते उची तकदीर तुम ब्रामन अभी स्वधर्शन चक्रवर्ती बने हो तुम अपने भी तकदीर को जानते हो तो सारे स्रिष्टी की भी तकदीर को जानते हो बाबा आये हैं तुम बच्चों को हीरे समान तकदीर बनाने हीरे समान तकदीर बनाना क्या मतलब हीरे जैसी आपकी तकदीर बनाते हैं जैसे हीरा कोईले की खान में मिलता है हम भी पतित दुनिया में पड़े हुए थे हम भी विकारों में ग्रस्त थे बुराईयों से बरे पड़े थे अब बाबा आकर सुदर्शन चक्र हमें देकर एक एक बुराई का गला काटने की ट्रेनिंग देते हैं हम जितना बुराईयों का गला काटते जाएंगे उतना बेदा गहीरा बनते जाएंगे समरिती में रहे स्वयम भगवान हमारी तकदीर बनाने के लिए पड़ा रहे हैं तो तकदीर बनती रहेगी तकदीर बनती रहेगी कैसे बनेगी जितना जितना हम बाबा की शिरी मत पर बिना चले नहीं बनेगी